किसान सातियों, नमस्कार, आपका स्वागत, हमारे यूटुब चनल, खेती दुनिया में, मैं आपका दोस्क अनुस्ता आगवा है। किसान सातियों, आज इसके टम में हम जो है, परिसान हो चुके हैं जerus जणली जानुवर के परकोप से, क्योंकि जंगली जानवर हमारे खेत में आके हमारी जो फसले हैं उन्हें बहुत जादे नुक्सान पहुचा दे हैं तो उन्हें बचाओ के लिए यह आप देख रहे हैं यहाँ पर सोलर पैनल फैंसिंग होती है इस तरीके की फैंसिंग आप अपने खेतों में करा सकते हैं जिसकी जानकारी आज मैं इस पूरी वीडियो में देने वाला हूँ में इसाथ अप वीडियो में आणतक जरूर बने रहे वीडियो आपको अछी लगे तो फीडियो को Like जरूर करें शेयर करें और साहर मैं चैनल को सथकराइब एसमें तो जानते हैं कंपञी के सर उनका परीच में र है उनका इस और उंकी कंपणे का सर नमस्कार आपका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल खेते दुनिया में तो यूटूब चैनल की ओडियन्स जो आपको लाइव देख रही है इस समय तो उन्हें जानना चाहरी है कि यह सोलर पैनल फैंसिंग क्या है क्या आपकी कंपणी ऐसे क्या काम करती है थोड़ा सा इस हैं यह हमारी जो कंपणी है सोलर इलेक्रिक फैंसिंग बनाते हैं जो हम आम तोर पे तारबाड करते हैं काटे की जाली की या ब्लेड वाले तार की उससे जानुरों को भी नुकसान होता है और उनकी रोक थाम बे नहीं हो पा रही उसी शिंकला में यह टेकन नहीं टेकनोलो है उन्हें जोर का जटका लगता है और वो खेत में दोबारा नहीं आते हैं इसकी सबसे अच्छी बात यह कि यह सिस्टम पुरी तरीके से सरकार से मानेता प्रापत है इसमें जानवर चाहें छोटा हो बड़ा हो आदमी हो किसी को किसी प्रगार का शारिरिक नुकसान नहीं पारा है तो फोच जादा नुकसान वहाँ पर किसान बाइयों को हो रहा है तो उसे बचाओ के लिए इस तरीके की पैनल ही लगाएं क्यों लगाएं वो थोड़ा सा इस पर्श्ट करें इसमें सबसे जरूरी आपने सही सवाल पूछा कि क्यों लगाना चाहेंगे सबसे गानें से फैंसिंग की जाती है टार्ब इस परकार से जो बीच के खंबे उता हैं पे इंसुलिटर लगते हैं और यह एक प्लेनो खीचा जाता है तो इसमें पाकार किसी परकार का भी किसान अपने बज़ट के ऐसांदार्स अ小ई आप्ण कर सकता है चाहर वह पत्सर यह समे और एक शोटी बैटरी लगी है तो यह चोटी मशीन और यह बैटरी पाँ एकड का एरिया चारो तरफ से कवर करने के लिए परयाप्त है तो यह बारा बारा की बैटरी और 20 वार्ट की प्लेट में आपको पांच एकड का एरिया कवर करने में सक्षम है इस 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 निंगला में हमारे पास बहुत 500 एकड तक की कैपस्टी की मशीने हैं वह आपको दिखाऊंगा बाद में तो इस परकार से यह करने में एक तो किसान क फाइदा यह है कि उसको रात बर जाक के पश्वियों से आदमियों से अपने खेत की रक्षानी करनी है उनका काम है अपने खेत में मेहनत करें जी फसल को अच्छे से प्यादा करें और जो फसल हुई है उसका जारह-जारह मुनाफा ले पाएं तो अभी जैसे सोलर फैंसिं बड़े-बड़े फारम है यहां चोरी का खत्रा बहुत जादे बड़ा हुआ है तो इसकी जो यह फैंसिंग है इसको हम ना एक केवल खेतों में बलकि आपने मकान पे जहां बंदर की समस्या है चोरी की समस्या है फैक्टरी में है और इसमें हम जो हमारी भारतिय सेना के वि आपका मकान फैक्टरी दुकान और जो भी चीजे हैं हर जंग आप इसको लगा के अपना चाहें वो जानवर से बचाना हो चाहें आदमियों से तो उस लिए हर परकार से कारगर है तो अभी जैसे जंगली जानवर तो इस समय सेहर की ओर आ रहे हैं तो उनसे अगर जैसे लगेगा नुकसान तो उसे नहीं होगा तो इसमें मैं आपको थोड़ा सा इसमें है सुधार बात में कि इसमें करेंट नहीं चलता है इसमें DC वोल्टेज की पल्स आती है आपको दिखाता हूँ आईए हम वहाँ पर इसको जड़ा देखाते हैं तो यह ऐसे मैंने अभी सिस्टम चालू कर दिया तो वो देखी हमने एक छोटा सा इंडिकेटर लगाया है तो इसमें आप देख रहे हैं कि हर सवा सेकिंड में एक ऐसा एक बार जलेगी बंद होती है तो इसी परकार लाइन जो आती है वो सेकिंड के 300 हिस्से के लिए मातर आती है तो हम जब पलक रपकात इसमें सेकिंड के 8 हिस्से लगते हैं तो सोच सकते हैं कि सेकिंड का 300 हिस्सा कितना छोटा होगा तो इसलिए इतनी ही समय के लिए आएगी नुक्सान तो नहीं होगा पर कि जटका जितना लग तो अब जैसे अभी सब्सक्राइब बागवानी विभाग इसमें 50% सबसीडी दे रहा है उतरा खंड की बात की जाए तो यहां पर भी कुछ इस्वों में पोरिस्ट अपने बजट पे खर्चों पे इसको फैंसिंग को करवाता है तो इसी परकार अभी जैसे जाओ अभी गु आफो आपके पैनलें आफ में जानन लेति हैं वन्पैनला के बारे इनमें यूज वहने वाले समान है थोड़ा सभी जैसे बात की जाए तो खितने बड़े पैनल लगते है य। farmers जागूरता होते तो इसमें 20 से 50 60 watt last होता है पैनल का साही जिस पर आप यह लगा कि अपने सिस्टम चला सकते हो तो जैसे 60 watt का आपने last वाला बताया तो वो कितने एकड को cover कर सकते हैं 60 एकड का हम 100-500 एकड तक के area के लिए cover करते हैं और ऐसे फिर बड़ा जो एरिया होता है 50-60 एकड का वहां पर हम 50 वाट पर चले जाते हैं और इस परकार के विबिन इंसुलेटर, कॉर्नर, सेफटी स्प्रिंग, टैंशनर, वायर टाइटनर यह सब लगते हैं और वहां जैसा आप देख पा रहे होंगे विबिन कैपस्टी की मशीने हैं इसमें जो आप सबसे इदा है यह 500 एकड कैपस्टी की मशीन है उसके बाद आप जो देख रहे हैं 75 एकड, 30 एकड और उसे लेके वहां लास्ट में जो पाँच एकड का कैपस्टी का मशीन है आईए मैं आपको दिखाता हूँ छोटे किसानों और मकानों के लिए हमने स्पेशल एक डिवाइस बनाया है यह पाँच एकड का एरिया कवर करता है मकानों पे लगा सकते हैं कहीं पे भी आप स्पेशल जगह बनाने के लिए इसको आप बाहर ओपन में लगा के चला सकते हैं और यह लाइफ लोग खराब नहीं होता है इसकी लेड लगा के आप डार एक मार में चेक रहाता हूँ देखिए हमने बारा बारे की छोटी बैटरी है इसको लगा के आप ऐसे इसमें प्लग करिए कि और यह भी चालू हो गई है इसमें इस परकार से आप देख पा रहे हो कितना स्पार्क जो स्पार्किंग है इस परकार से आती है हर सवा सेकिंड में जटका आता है लाइन पे पार कितना उनका खर्चा आने वाला एक एक कड में लगाने पर कितना खर्च मानके चले läuft user बिलकुल जाएज आपका सवाल है 5 जैसे बात की घा था पहले एक कर्द की बात की तो सबसे चोटे यूनिट का मैं एक्जम्पल लेके बात करता हूं तो यह सिस्टेम मेंगर आप शुरुआती खर्चा है जिसमें मैं खंबे किसान के हिस्से के लिए छोड़ देता हूं और इसको लगाने की लेबर तो समान समान की बात की जाए तो इसमें साथ से बारा हजार रुपए पहले एकड़ का खर्चा आता है जिसमें जैसे आपने देखा लगलग परगार के इंसुलेटर हैं वायर की कौलिटी है मशीन में भी दो तिन कौलिटी हैं तो उसके हिसाब से शुरुवात हो जाती है उसके बाद मान लीजे किसी के पास तीन एकड़ है तो उनका क्या खर्चावा तो बाद के जो दो एकड़ है उन पे ओनन एवरेज जो लागत आती है वो ढ़ाई से तीन हजार रुपे के बीच माज़ तो किसान अपना उसी साब से देख सकते हैं अपने बजट के साथ मसीन अ पुरा तरीका जानकारी देते हैं और आपके चैनल के माज़म से और वैसे भी हमने छोटे-छोटे वीडियो क्लिफ्स बना रखी है कि इसमें इस्टोलेशन कैसी की जाए कैसे इसको लगाना है किन बातों का ध्यान रखना है किन बातों से को नहीं करना है तो वो हम करते हैं साथ में कहीं पे भी किसान अटकता है या कोई उनको चीज समझ में नहीं नहीं हो पा रहा है तो उसे जो उसका आने जाने का खर्चा होता है जो इनको काम सिखा रोका होता है तो आके उनकी इंस्टोलेशन कर देते हैं और बात की जाए वारंटी गारंटी की तो जैसा आप देख पा रहे हो यह एक छोटी मशीन है इस पे हमने लाइफ लॉंग वारंटी कवरेज दिया है कि आप साड़े बारा सो रुपर अगर कभी कोई परकार से कोई दिक्कत परिशानी आती है मशीन काम करना छोड़ देती है तो साड़े बारा सो रुपर देखे किसान साथी नया पीस हमसे ले जा सकते हैं लाइफ लॉंग तो हम हमारा जो कंपनी बनाने का एक उदिश्य सिर्फ सामान बना के बेचना भर नहीं है हम पिछले बारा साल से कारेरत हैं और जितने भी हमारे कस्टमर है कभी भी उनको समस साथी है यह नहीं कि आपकी वारंटी खतम हो गई या आप कोन करेंगा तो हम आपकी मदद में हम लाइफ लोंग किसान की साथियों की जिनको भी कोई समस्याती मदद करने के लिए हमेशा ततपर है हमेशा हमारे नंबर पर आपको रिप्लाई मिलेगा जो सुबह आप 10 बज देता हूं 87-599-5000 इस पे आप फोन करिए कॉल करके या वट्सप करके अपनी जानकारी या जो भी ओर्डर लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं मैं फिर से दोरा देता हूं 875995400 पर आप कॉल करके इस पे अपना ओर्डर या जानकारी ले सकते हैं और हम साधार जो सरकारी डा किसान साथियों देना होता है बहुत बहुत दन्यवाद सर अमारे किसान भायों के इतना जागरूप करने के लिए इतनी अच्छी चीजे उनके लिए बनाने के लिए उनके फसलों को बचाने के लिए आपने बहुत सारी मैनत करी आपने कंपनी ने ठीक है तो किसान साथियो अभी सर ने तो आपके लिए ये चीजे प्रोड़क्ट बना दिया है कंपणी ने और सरकार भी इस पर आपको बहुत सारी साहिता दे रही है 80% तक की सबसीडी भी आप इस प्रोड़क्ट पर ले सकते हैं बश्रते किसान सात्यों आपको अगर अपनी फसल से नुकसान से जंगली जानवर से जो बचाव करवाना है तो जंगली जानवर से बचाव कराने के लिए आप इन सोलर फैंसिंग मसीन को अपने खेत पर तार बाढ़िंग जो हम दिसी बासा में बोल दें की जनल में खेतों में जूंतों दुए आज़ हूना करने तो तरीकी सेसे मड़ता Satya यह कुछ ऑन वह सबीन ।क्षारी सेपोर्टों करें। तो किसान सातियों के लिए अनुरोद करूँगा कि अगर जादा से जादा जो दिया गया नमबर है उस पे संपर करें इस मसीन को जादा से जादा लगाएं और चाहूंगा अगर जो किसान भाई अभी लाइव देख रहे हैं वीडियो को जिसने अभी तक वीडियो को लाइक करा है वीडियो को लाइक जरूर कर दे शेर कर दे उन किसान भाईयों के लिए जिने जरूरत है इस जैसी मसीन की अपने घर पर लगाने के लिए तो बैल आइकन वाले बटन को जरूर दबा ले ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी भी मिलती रहे और अनुरोध करूआ अग पिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के सांथ जाइब